लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले दिनों यह चर्चा बड़ी जोर सोर से चली दो तरह के जो है न्यूज आने शुरू हुए एक जब मोहन भागवत जी का इंटर्विव आया तो कुछ लोगों ने हेडलाइन इस तरह से बनाया कि राहूल गांधी का जवाब दिया मोहन भागवत जी ने और कुछ लोगों ने यह चर्चा शुरू की कि RSS तो स्वागत कर रही है यात्रा का तो फिर RSS के उपर जो है क्यों हमला किया जा रहा है पहली पहली हम RSS और BJP को अलग अलग नहीं देखते हैं हमारी समझदारी में RSS जड़ है BJP उसका फल है ये भ्रम हमारे मन में नहीं है भले वो कहते हों कि हम सांस्कृतिक संगठन है लेकिन उनकी पूरी की पूरी विचारधारा राजनीती पराधारित है और इस बात को हम यहां स्पस्ट करना चाहते हैं कि धर्म देश का है सांपरदाइकता देश का नहीं है आरेसेस धर्म के प्रतीकों का इस्तेमाल करके सांपरदाइक राजनीती कर रही है उसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है जैसे दही दूध से बनता है लेकिन दही दूध नहीं होता है दोनों की प्रकृति अलग-अलग होती है कोई भी धार्मिक विक्ति किसी का खुन बहाना किसी को मारना किसी के उपर हमला करना नफरत फैलाना इस तरह की चीजों का समर्थन नहीं करता है धर्म के प्रतीकों का इस्तेमाल करके अगर राजनीती की जाती है जब राज सक्ता और धर्म को मिलाया जाता है तो वो धर्म नहीं है वो राजनीती है इसलिए हमारी नजर में RSS सांस्कृतिक संगठन नहीं है सांस्कृतिक प्रतीकों का इस्तेमाल करती है अपने राजनीतिक लाव के लिए